तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं। मैथमेटिकल टूल के कुछ क्वेश्चन करते हैं जिसमें हम एप्लीकेशन ऑफ integration डिस्कस करेंगे। बाकी धीरे धीरे हम सिलेबस जो है डिस्कस करेंगे। तो इस वाले में क्या है, हम कैलकुलस का यूज करके हम कैलकुलेट करने वाले हैं, समझ रहे हो, Area of circle, ठीक है ना। वैसे तो आप सबको पता होगा Area of circle, लेकिन जब आप physics पढ़ते हो अंदर तक जब डेप्थ में जाओगे तो बहुत सारे ऐसे जगह आएगा जहाँ पर आपको एरिया, वॉल्यूम, ये सारी चीज़ें आपको कैलकुलेशन करने आनी चाहिए कैलकुलस के हेल्प से, ठीक है। तो इस बेसिस पे हम इसकी कैलकुलेशन करने जा रहे हैं। जो पहला सवाल है वो, अब देखो Area of circle जो है, circle की जो एरिया है, अब हमको पता नहीं है यार पाई आर स्क्वायर, बट कैलकुलस का यूज करके हम प्रूव करने जा रहे हैं। तो ये जो circle है, एरिया मतलब ये वाला जो रीजन है, ये जो शेडेड रीजन है पूरा circle, ये, ये वाली जो है, इस रीजन की एरिया, ये वाली एरिया है, तो ये मुझे चाहिए। अब कैलकुलस का फंडामेंटल कॉन्सेप्ट क्या है कि ये जो रीजन है, ये जो एरिया मैं कलर कर रहा हूँ, ये फंडामेंटली बना कैसे है, ठीक है ना। एक ऐसा सिमेट्रिकली एलिमेंट लेंगे, समझ रहे ना, एक ऐसा एलिमेंट लेंगे जिससे ये रिपीट होके आ, ये, ये पूरा एरिया मुझे मिल जाए, और वो एक डिफरेंशियल एलिमेंट उसको बोलते हैं। तो एक ऐसा एलिमेंट लेंगे जिससे ये पूरा हमें मिल जाए। तो अगर छोटे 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 छोटे, ये मैं छोटा, बहुत ही छोटा, यहाँ से रेड कलर का जो दिख रहे हो आप, एक छोटा एलिमेंट लेता हूँ और मैं इस एलिमेंट की एरिया कैलकुलेट कर लूँ, तो ये पूरा circle इस छोटे छोटे एलिमेंट से मिलके बना हुआ है, ठीक है। तो ये जो एलिमेंट है, अगर मैं इस एलिमेंट को रिपीट कर दूंगा तो ये पूरा जो है, ये पूरा रीजन कवर हो जाएगा। बात आ रहा समझ में? तो इस प्रोसेस को इम्प्लीमेंट करने के लिए मैं एक छोटा एलिमेंट लिया हूँ जो कि यहाँ से अपने x डिस्टेंस पे है। इस circle का जो रेडियस है, ये this is the radius of the circle R, तो ये जो है आर रेडियस का circle है, इसका हमें एरिया चाहिए। तो x डिस्टेंस पे जाके कुछ dx थिकनेस का, this is the thickness dx, dx thickness का ये हमने एलिमेंट लिया, इसको हम बच्चों बोलते हैं डिफरेंशियल एलिमेंट, इसको हम बोलते हैं डिफरेंशियल एलिमेंट, ठीक है ना। तो इस एलिमेंट, इस एलिमेंट से ही पूरा circle अपना आ, बना है। अगर मैं इसकी एरिया कैलकुलेट करने में सफल हो गया इस डिफरेंशियल एलिमेंट का, तो मैं ऐसे छोटे छोटे जोड़ दूंगा, जैसा आप यहाँ इस डायग्राम में देख रहे हो, छोटे छोटे जोड़ दोगे तो पूरा में यहाँ पे जो वो सेंटर है, circle का सेंटर, यहाँ पे x की वैल्यू ज़ीरो है, और जैसे जैसे x आगे बढ़ेगा तो x की जो लास्ट वैल्यू है, यहाँ पे x की वैल्यू वो कैपिटल R है। तो अपनी जो लिमिट जाएगी x इक्वल टू ज़ीरो से x इक्वल टू capital R. और अगर मैं इस एलिमेंट को, ये जो रेड वाला एलिमेंट है, इसको मैं यहाँ से कट कर देता हूँ, अगर मैं कट कर देता हूँ और खोल देता हूँ तो ये टू पाई एक्स लेंथ की रेक्टेंगल जनरेट हो जाएगा और इसकी जो थिकनेस है अपनी वही डी एक्स है, ठीक ना? और ये जो डिफरेंशियल एलिमेंट है, इसका स्मॉल एरिया आ जाएगा, स्मॉल एरिया आ जाएगा डी ए, जिसकी वैल्यू होगी रेक्टेंगल की टू पाई एक्स और मल्टीप्लाइड बाई डी एक्स, ठीक ना? तो ये अपनी two pi x that equal to length of the rectangle and that is the breadth of the rectangle, ठीक है। अब हमें टोटल एरिया चाहिए, तो टोटल एरिया जो सर्कल का आ जाएगा, ठीक है ना, सर्कल का एरिया ए, वैसे छोटे छोटे एरिया से मैं जोड़ दूं और x में integration हो रहा तो x की लिमिट जा रही है जीरो, तो x is equal to capital R तक जाएगी, लोअर लिमिट जीरो और अपर लिमिट कैपिटल आर तक जाएगी। तो इसको अब पूरा मैं सॉल्व करूंगा तो अपना सोल्यूशन हो जाएगा। तो यहाँ से एरिया ए आ जाएगा, एरिया ए टू पाई यहाँ से x d x and integration of zero से आर एक्स की वैल्यू। तो आई होप कि integration आपको आता होगा, पढ़े होंगे। तो टू पाई कांस्टेंट है बाहर और यहाँ से x डी एक्स बच गया जीरो से आर. एक्स की जो integration है यहाँ से two pi x square by two होती है, ठीक है, समझ में आ रहा। पावर वाला रूल लगा दिए, x की पावर एन वाला रूल लगा दिए, d x is equal to x की power n plus one divided by n plus one, ये वाला रूल मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया, ठीक है ना। तो यहाँ से टू पाई और ये टू बाहर आ गया और यहाँ से लिमिट गया जीरो से आर, तो x की वैल्यू में अपर लिमिट रखते हैं r square minus sine zero का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा pi r square, this is the area of circle, ठीक ना। तो इस तरह से आपको कैलकुलस का एप्लीकेशन करके हम area of circle calculate कर लिया। आई होप कि मज़ा आया होगा आपको। Thank you, bye bye, take care.